Good morning students. Last video में हम लोग ने अपने फंक्शन सेंट्रल बैंक के कवर करे थे, जिसमें से कि लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट तक हमने कवर कर लिया था, लेकिन उसके आगे के रह गए थे। तो आज हम वो कवर करते हुए हमारा नेक्स्ट जो सिक्स्थ फंक्शन है वो है क्लियरिंग हाउस। क्लियरिंग हाउस मतलब क्या? क्लीन करना हाउस को? <laughs> नहीं। जब भी बैंक जैसे कि एसबीआई हो गए, पीएनबी हो गए, इनमें कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो उन प्रॉब्लम को और इनके अकाउंट्स को कौन सेटल करता है? आरबीआई, है ना। तो कोई भी प्रॉब्लम अगर आ गई है तो सारी जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो आरबीआई ही सेटल करेगा, ठीक है। तो उसके लिए क्या है, इसे हम क्या कहते हैं? क्लियरिंग हाउस, ठीक है। जैसे मान लीजिए अभी कुछ दिन पहले का इंसिडेंट है कि येस बैंक में कुछ प्रॉब्लम हुई, तो लेकिन पब्लिक सब क्या था वो अभी रुकी हुई थी कि भाई चलो आरबीआई उस पर क्या फैसला लेता है वो चीज़ देखने के लिए, ठीक। तो ये जो है क्लियरिंग हाउस इसका फंक्शन हो गया। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है, सॉरी फंक्शन है custodian of foreign exchange reserve. मतलब कस्टोडियन का मतलब क्या होता है? रखना, किसी भी चीज़ की कस्टडी ले लेना, है ना, कोई भी चीज़ सेव करके रखना, उसे कस्टोडियन कहते हैं। तो आरबीआई के पास हमेशा फॉरेन एक्सचेंज जो है वो पड़ा रहता है, मतलब उनके पास कुछ ना कुछ करेंसी जैसे डॉलर, पाउंड हमेशा थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में होती ही है आरबीआई के पास में। तो जब भी उसको ज़रूरत पड़ती है तो वो उसको विड्रॉ कर सकता है, उसे निकाल सकता है उस करेंसी को, ठीक। तो ये क्या हो गया हमारा करेंसी हो गया custodian of foreign exchange reserve. जैसे कि कैश रिजर्व रखता था ना आरबीआई अपने पास, वैसे ही वो फॉरेन करेंसी को भी अपने पास रिजर्व करके रखता है, संभाल के रखता है थोड़ा, किसी भी टाइम अगर उसकी जरूरत पड़े तो वो उसको विड्रॉ करने के लिए, उसे यूज करने के लिए, ठीक। अब हमारा नेक्स्ट और लास्ट फंक्शन क्या है, वो है control of money supply credit. अब स्टूडेंट्स ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है इन सारे फंक्शंस में, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा। आ, क्यों है? क्योंकि आरबीआई के पास करेंसी अथॉरिटी है, है ना, वो करेंसी प्रिंट भी कर सकती है, उसे आ, नोट को रुकवा भी सकती है प्रिंट होने से, कुछ भी कर सकती है। जैसे हमने पहले फंक्शन पढ़ा था ना, करेंसी अथॉरिटी है हमारे आरबीआई के पास, ऐसे ही तो वो रुकवा भी सकती है, बढ़ा भी सकती है, कुछ भी कर सकती है, ठीक। तो अब मार्केट में कितनी मनी होनी चाहिए, है ना, कितनी मनी जो मार्केट में है उसे कंट्रोल करना, मतलब उसे रोक सकती है, जो मार्केट में पैसा है उसे वो विड्रॉ भी कर सकती है और उसके अंदर और ज़्यादा छाप भी सकती है कि अच्छा कम पड़ रहा है तो वो उसे आगे बढ़ा दे और प्रिंट कर दे, ठीक। तो ये चीज़ सारे काम कौन देखता है? Control of money supply and credit RBI देखता है। इसके दो इंस्ट्रूमेंट हैं, वो कैसे कंट्रोल करती है, दो इंस्ट्रूमेंट हैं उसके। पहला है क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट और अगला है क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट। क्वांटिटेटिव का मतलब क्या होता है?
मान लीजिए कि मार्केट में 80 करोड़ रुपीस लगे हुए हैं, वो 80 करोड़ को 100 करोड़ में भी बदल सकता है और पैसे लगा दे, या 80 है उसे वो 60 भी कर सकता है, विड्रॉ कर ले, कम कर दे मार्केट में पैसा। तो ये सारा काम कौन कर सकता है? हमारा आरबीआई कर सकता है। दूसरा है क्वालिटेटिव। क्वालिटेटिव का मतलब क्या होता है? मान लीजिए कि जो पैसा है वो 80 करोड़ तो उन्होंने इंडस्ट्री में लगा रखा है गवर्नमेंट ने, और 30 करोड़ लगा रखा है एग्रीकल्चर में। तो वो ऐसा भी कर सकता है, इसे शिफ्ट कर दे कि भाई 50 करोड़ तो एग्रीकल्चर में लगा दे और 30 करोड़ हमारा इंडस्ट्री में लगा दे। मतलब इस तरह के चेंजेस भी कौन कर सकता है? आरबीआई कर सकता है अपने उसमें, ठीक। तो ये हमारे जो है सारे फंक्शंस थे जो हमने कवर कर लिए आरबीआई सेंट्रल बैंक के। अब मैंने आपको इससे पहले वाली वीडियो में पूछा था कि आप मुझे हमारे गवर्नर का नाम बताएं। मेरे पास मैसेजेस कुछ आए भी हैं, लेकिन अब मैं इसमें डिक्लेयर भी कर देती हूँ, शक्तिकांत दास जी जो हैं वो हमारे गवर्नर हैं आरबीआई के, ठीक। इस चीज़ को आप नोट करिए। और जो डेट मैंने बताई थी लास्ट वीडियो में कि आरबीआई कब इस्टेब्लिश हुआ बैंक, उसकी अब आप मुझे उसकी डेट बताइए कमेंट करके, ठीक। Thank you.